Kisan ias में आप सबका स्वागत है। और दोस्तों, <clears throat> पर्यावरण में आज हम लोग सीखेंगे पारिस्थितिकी पिरामिड के बारे में। ठीक है, तो पारिस्थितिकी तंत्र की संरचना हम लोगों ने समझी है, आज समझेंगे हम पारिस्थितिकी पिरामिड के बारे में। आइए देखते हैं। पारिस्थितिकी पिरामिड। तो दोस्तों पहले हम ये समझ लें कि पिरामिड वास्तव में होता क्या है। पिरामिड वास्तव में होता क्या है? तो पिरामिड का मतलब होता है कि एक ऐसी आकृति जिसमें नीचे का जो आधार होता है वो चौड़ा होता है और जैसे हम ऊपर हो जाते हैं वैसे वैसे ये शंक्वाकार आकार लेते हुए पतला होता जाता है। तो इसको हम कहते हैं पिरामिड। जैसे आप देखेंगे, अगर हम कहें दक्षिण भारत के मंदिर, दक्षिण भारत के मंदिर जो हैं वो पिरामिड नुमा मंदिर है। ठीक है, तो आज हम पारिस्थितिकी पिरामिड पढ़ने चल रहे हैं। इन पिरामिड को समझते हैं। <clears throat> ध्यान रखिएगा कि जो पिरामिड होते हैं पारिस्थितिकी तंत्र में, ये तीन प्रकार के पिरामिड होते हैं। तीन प्रकार के पिरामिड होते हैं। एक है जैव संख्या का पिरामिड, जैव संख्या का पिरामिड। एक होता है जैव भार का पिरामिड, और एक होता है जैव ऊर्जा का पिरामिड। इन तीनों प्रकारों को हमको समझना होगा। जैव संख्या का पिरामिड, जैव भार का पिरामिड और जैव ऊर्जा का पिरामिड। ठीक है, जैव संख्या से आशय क्या है? इस पृथ्वी पर या पारिस्थितिकी तंत्र में जैव, जो भी आप जैविक घटकों को देखते हैं, उन समस्त जैविक घटकों को, जो जो सजीव हैं, वनस्पतियां हैं, जीव जंतु हैं, इन सबको हम कह सकते हैं जैव। और इनकी संख्या के आधार पर जब हम पिरामिड बनाते हैं तो आप देखिएगा कि पिरामिड जो होता है जैव संख्या का, ये दो प्रकार का पिरामिड होता है। एक होता है सीधा पिरामिड और एक होगा उल्टा पिरामिड। यानी जैव संख्या का पिरामिड कितने प्रकार का होता है? तो आप कहेंगे जैव संख्या का पिरामिड दो प्रकार का होता है, एक सीधा और एक उल्टा। इसी प्रकार से अगर हम जैव भार की बात करें तो इसका भी पिरामिड एक सीधा होता है और एक उल्टा होता है, लेकिन यहाँ पर कंडीशनल है। उल्टा तब होगा जब हम जलीय पारिस्थितिकी तंत्र में चले जाएंगे, तब वो उल्टा हो जाएगा। और जैव ऊर्जा का जो पिरामिड होता है ये सदैव क्या होगा? सीधा होगा, सीधा होगा। ठीक है, यानी कि जैव संख्या के पिरामिड दो प्रकार के, सीधा और उल्टा। जैव भार का पिरामिड सीधा और उल्टा दोनों होता है, और जैव ऊर्जा का जो पिरामिड होता है वो हमेशा सीधा ही बनेगा। अब आइए एक एक को हम समझने का प्रयास करते हैं। सबसे पहले हम देखेंगे जैव संख्या का सीधा वाला पिरामिड। तो चूंकि इसमें इंपॉर्टेंट क्या है, संख्या, जैव संख्या। संख्या के आधार पर देखिए तो हम हमेशा मित्रों याद रखेंगे कि जो पिरामिड का चौड़ा वाला हिस्सा है, ये चौड़ा वाला हिस्सा है और ये पतला वाला हिस्सा है, हमेशा जो पिरामिड हम पढ़ रहे हैं, जैसे संख्या का पिरामिड पढ़ रहे हैं तो ज़्यादा संख्या जो होगी हमेशा हम उसको नीचे रखेंगे। नीचे का मतलब चौड़े वाले भाग में हमको रखना है। ध्यान रखिएगा, हमें चौड़े वाले भाग में किसको रखना है, जो पिरामिड पढ़ पढ़ रहे हैं उसकी अधिकता को हम चौड़े वाले में दिखाएंगे। जैसे हमने कहा जैव संख्या का पिरामिड है और अगर अधिक संख्या है तो हमें चौड़े वाले भाग में रखना पड़ेगा। लेकिन दोस्तों यहाँ पर एक शर्त और है। शर्त क्या है कि हमेशा हम उत्पादक को कहाँ रखेंगे, नीचे रखेंगे। उत्पादक यानी हरे वनस्पति, हरे वनस्पतियों को हमेशा हम नीचे रखेंगे। उत्पादक होगा, फिर शाकाहारी होगा और फिर मांसाहारी होगा। ठीक है, आपने पारिस्थितिकी तंत्र में पढ़ा है इसको। तो ध्यान रखिएगा कि हमें प्रोड्यूसर को हमेशा नीचे रखना है और जो उच्च लेवल का जो पोषण स्तर का होगा घटक उसको हमें ऊपर रखना है। लेकिन शर्त यह है कि अगर हम संख्या का पढ़ रहे हैं तो ज़्यादा संख्या है तो चौड़े वाले में रखना है और हमेशा उत्पादक को कहाँ रखना है, नीचे रखना है। आप समझेंगे तो आपको समझ में आएगा। जैसे देखिए, जैसे आप देखेंगे जब संख्या का पिरामिड अगर हम देखें तो जो सीधा वाला है तो बना दीजिए, सीधा सीधा बना दीजिए। तो इसके हम तीन पार्ट कर लेते हैं। ये देखिए, तो यहाँ पर अगर हम रख दें संख्या, तो जैसे हमने कहा हरे वनस्पति, हरे वनस्पति कहने का आशय यहाँ पर है, अगर हम मान लिया इसको घास मान लें, इसको हम क्या मान लें, घास, यानी एक घास के मैदान का हम पारिस्थितिकी तंत्र समझने चल रहे हैं, तो जाहिर सी बात है कि हरे वनस्पतियों की संख्या क्या है इस पृथ्वी पर, सबसे ज़्यादा है, तो हमने ज़्यादा वाले हिस्से में रख लिया। और हरे वनस्पति उत्पादक भी होता है, इसलिए उत्पादक को हमें कहाँ रखना है, नीचे रखना है, हमने नीचे रख लिया। तो देखिए संख्या ज़्यादा किसकी है, हरे वनस्पतियों की है। इसके ऊपर निर्भर करते हैं शाकाहारी। कौन है, शाकाहारी। तो शाकाहारियों को मध्य में रख दिया। इनकी संख्या क्या होती है, इनसे कम होती है। देखिए पिरामिड घटता जा रहा है, यानी कि ज़्यादा संख्या वनस्पति की है, घास की है, उससे कम संख्या है शाकाहारी की, और शाकाहारी से कम संख्या होती है मांसाहारी की। तो हमने मांसाहारी को सबसे ऊपर रख दिया। अब देखिए पिरामिड फिट बैठ गया। यानी जब भी हम घास के पारिस्थितिकी तंत्र को समझने का प्रयास करेंगे या हरे वनस्पति के पारिस्थितिकी तंत्र को समझने की कोशिश करेंगे, किसके आधार पर, संख्या के आधार पर, तो हमेशा उत्पादक को नीचे रखना है, इनकी संख्या ज़्यादा होता है तो ये चौड़े वाले हिस्से में रखना पड़ेगा। उससे कम संख्या शाकाहारी की होती है, हमें उसमें रखना पड़ेगा। शाकाहारियों से कम संख्या मांसाहारी को होती है तो हमें सबसे ऊपर इसको रखना पड़ेगा। यानी कि ये पारिस्थितिकी तंत्र का जो जैव संख्या का पिरामिड एक हमने क्या देखा, सीधा बना। कब? जब हम हरे वनस्पतियों को मान लेते हैं, घास के मैदान को मान लेते हैं, तो ये हमेशा सीधा बनता है। अब देखिए उल्टा कैसे बनता है। उल्टा तब बनेगा दोस्तों, हमें मजबूरी है, पिरामिड का मतलब यही है कि हमें हमेशा उत्पादक को ही नीचे रखना है, और उत्पादक कौन होता है, हरे वनस्पति। तो अब देखिए उल्टा कब बनेगा, हम पहले क्या करते हैं, उल्टा इसको बना लेते हैं। और उल्टा तब बनेगा जब हम केवल एक पेड़ को ले लें। जैसे घर पे एक पेड़ लगा हुआ है, अगर बाहर एक बड़ा सा पेड़ बरगद का लगा हुआ है, तो हम जब एक पेड़ को लेते हैं तो पेड़ तो पेड़ है, हरा पेड़ है, तो उत्पादक तो वो है ही है, लेकिन संख्या कितनी है, एक है, तो संख्या कम है, सबसे कम है, तो हमें सब पतले वाले हिस्से में रखना है। और चूंकि उत्पादक है तो इसलिए हमको क्या रखना है, नीचे ही रखना पड़ेगा। तो एक पेड़ का पिरामिड हम समझ रहे हैं संख्या का। तो एक पेड़ है, इस पेड़ पर बहुत सारे क्या रह सकते हैं, पक्षी रह सकते हैं। एक पेड़ पर बहुत सारे पक्षी रह सकते हैं जो शाकाहारी भी हैं।
प्रथम उपभोक्ता भी हैं, यानी इनका जीवन किस पर है? इस पेड़ पर है। अच्छा, एक पक्षी है तो जो किलनी होती है, जूं होते हैं, जूं, जो जूं होते हैं, किलनी जिसको कहते हैं, वो एक पक्षी को कई सारे जूं हो सकते हैं, उसके बालों में कई सारे जूं हो सकते हैं, मांसाहारी भी हो गए और उनकी संख्या क्या हो गई, बहुत ज़्यादा हो गई। तो हमने ऊपर रख दिया जूं को। मेरे ख्याल से समझ में आ गया। यानी जब हम एक पेड़ के आधार पर संख्या का पिरामिड निकालते हैं तो ये पिरामिड उल्टा बन जाता है। क्यों? क्योंकि हमें उत्पादक को कहाँ रखना है? नीचे रखना है। और जब घास का लेते हैं संख्या का पिरामिड तो ये पिरामिड कैसा बनेगा? सीधा बनेगा। जैसे नीचे से ऊपर जाएंगे संख्या घटती चली जाएगी। जैसे अब इसको यहाँ ऐसे भी ले लीजिए, जैसे एक घास का मैदान ले लिया आपने, बकरी ले लिया यहाँ पर, और यहाँ पर शेर ले लिया, तो जाहिर सी बात है बकरी की संख्या या हिरन की संख्या कम होती, अधिक होती है और शेर की संख्या कम होती है। तो जब हम घास के मैदान को लेते हैं तो सीधा बनता है जैव संख्या का पिरामिड, और जब हम एक पेड़ को लेते हैं संख्या के आधार पर तो पिरामिड कैसा होगा? उल्टा होगा। तो ध्यान समझिएगा, अगर मैं आपसे कहूँ कि पारिस्थितिकी तंत्र में जैव संख्या का पिरामिड सीधा एवं उल्टा दोनों बनता है, तो आप कहेंगे बिल्कुल सही बात है। ये ये स्टेटमेंट क्या है? एकदम सही है। ठीक है, अब देखिए जैव भार को समझते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों हम ये समझ लेते हैं कि जैव भार क्या होता है। अंग्रेजी में इसको कहते हैं बायोमास। जैव भार, जैव भार, जैव भार क्या है? आप इसको ऐसे जीवाश्म ईंधन से देख सकते हो, जीवाश्म ईंधन से देख सकते हो कि जैसे मान लिया कहीं पर बहुत घने जंगल हैं, तो जंगल होगा तो ही तो भविष्य में वहाँ पर कोयला बनेगा। जीवाश्म होंगे तभी तो भविष्य में वहाँ पेट्रोलियम होगा, प्राकृतिक गैस होगी। तो इसको हम जीवाश्म ईंधन से देख सकते हैं जैव भार को। अब आइए हम देखते हैं जैव भार के पिरामिड को। तो देखिए पहले हम बनाते हैं जैव भार का पिरामिड सीधा। दोस्तों यहाँ पर ये चीज़ ध्यान रखना है, अब हमें एक पेड़ से दो पेड़ से मतलब नहीं है, हमें यहाँ पर क्या देखना है कि जैव भार जिसका ज़्यादा होगा उसको हम चौड़े वाले में रख देंगे, और जिस जो उत्पादक होगा उसको हमें मजबूरी है सब में कहाँ रखना है, नीचे रखना है। तो जैव भार ज़्यादा किसका होता है? जैसे हम अगर कहें तो जो उत्पादक होता है ना, उत्पादक, जो उत्पादक है, या हम इसको कह सकते हैं हरे वनस्पति, इनका जैवभार सबसे ज़्यादा होता है। जंगल को देख लीजिए, जैवभार है कि नहीं है, वो ईंधन बनाता है, यानी जैवभार सबसे ज़्यादा किसका होता है? हरे वनस्पतियों का, उत्पादकों का होता है। उससे कम जैवभार होता है शाकाहारियों का। शाकाहारी का जैवभार उससे कम होता है। और सबसे कम जैवभार जो होता है वो होता है मांसाहारी का। सबसे कम जैवभार होता है मांसाहारी का। अब दोस्तों यहाँ पर ये ध्यान रखिएगा, चाहे आप एक पेड़ का ले लेंगे तब भी उसका जैवभार ज़्यादा होगा, और चाहे एक हज़ार पेड़ ले लेंगे तब भी उसका जैवभार ज़्यादा होगा। तो ये स्थल की बात हो रही है, यानी लैंड पर अगर हम स्थल पर देखें, जब सब जगह पर जितना भी स्थल इस पृथ्वी पर है सबको हम एक यूनिट मानते हुए जैवभार का जब पिरामिड बनाएंगे तो हमेशा ये कैसा बनेगा? सीधा बनेगा। तो फिर ये उल्टा कहाँ से आ गया? उल्टा आएगा दोस्तों, उल्टा कहाँ से आएगा? जब हम तालाब को ले लें या हम कह दें जलीय पिरामिड बना रहे हैं, जलीय भाग का, समुद्र का, तालाब का, झील का, जब हम इस तरह से बनाते हैं तो इसमें आप क्या पढ़े हैं? आप अगर इसके पारिस्थितिकी तंत्र को जानते होंगे तो आप जानते होंगे सबसे नीचे क्या होता है, फाइटो प्लैंकटन होते हैं, फाइटोप्लैंकटन, इसको प्रवाल कहते हैं आप। और फाइटोप्लैंकटन के ऊपर निर्भर करता है जो कीट होते हैं जू प्लैंकटन, इनको आप कहते हैं प्रवाल कीट। इन प्रवाल कीटों के ऊपर निर्भर करते हैं छोटी मछली, छोटी मछलियाँ, और छोटी मछलियों पर निर्भर करती हैं बड़ी मछलियाँ। अब ध्यान से समझिएगा, जो फ्यूल की बात होती है, जीवाश्म ईंधन की बात होती है, उसमें सबसे ज़्यादा जैवभार होता है वो होती हैं बड़ी मछलियाँ। बड़ी मछलियों में सबसे ज़्यादा जैवभार पाया जाता है, यानी बड़ी मछलियों का जैवभार सबसे ज़्यादा होता है। तो अब हमें जहाँ जिसका सबसे ज़्यादा जैवभार होता है उसे चौड़े में रखना पड़ेगा, और जो उत्पादक है वो हमें कहाँ रखना पड़ेगा? नीचे रखना पड़ेगा। तो आइए रख देते हैं। तो हमें उत्पादक सबसे नीचे मिलेगा फाइटो प्लैंकटन, प्लैंकटन, ठीक है। इसके ऊपर चले जाइए तो रख दीजिए जू प्लैंकटन। ठीक है, समझ में आ रहा है। इसके ऊपर चले जाइए तो रख दीजिए स्मॉल फिश यानी छोटी मछली, और छोटी मछलियों के ऊपर हो जाएगा बड़ी मछलियाँ, बड़ी मछलियाँ हो जाएंगी। तो अब देखिए जैव भार जिसका ज़्यादा है वो चौड़े में हो गया, लेकिन उत्पादक को रखना था नीचे, तो पारिस्थितिकी तंत्र यानी जैव भार का जो पिरामिड होगा वो कैसा हो जाएगा, उल्टा। लेकिन कहाँ पर, केवल जलीय का, ये ध्यान रखिएगा, जलीय जब हिस्सा होगा, चाहे तालाब हो, झील हो, समुद्र हो, जब हम इसके जैवभार के पिरामिड को समझेंगे तो ये क्या हो जाएगा, उल्टा। लेकिन स्थल पर जैवभार का पिरामिड हमेशा कैसा होगा, सीधा होगा। अब स्टेटमेंट देखिए, जैवभार का पिरामिड सीधा और उल्टा दोनों बनता है, बिल्कुल सही बात है। जैवभार का स्थलीय पिरामिड सीधा बनता है, बिल्कुल सही बात है। जैवभार का जलीय पिरामिड हमेशा उल्टा बनता है, ये ध्यान रखिएगा। यानी कि पूछेगा कि जैवभार का पिरामिड उल्टा कब बनता है, तो आप कहिएगा जब हम जैवभार के पिरामिड को जलीय जलीय हिसाब से देखेंगे, जलीय भाग में देखेंगे, तो वो हमेशा क्या होगा, उल्टा बन जाएगा। ठीक है, अब आप देखिएगा जैव संख्या का, सॉरी जैव ऊर्जा का पिरामिड। इसमें कुछ नहीं समझना है, आप सब पहले से जानते हैं। इसमें सिंपल सा है कि हमेशा ये कैसा बनता है, ये सीधा बनता है। और ध्यान रखिएगा, बना के देख लीजिए, ये सीधा बनेगा हमेशा, क्योंकि ऊर्जा का है। और ऊर्जा आपको हमने पहले वीडियो में समझाया है, हम आपको पहले वीडियो का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे। आप अगर उस वीडियो को नहीं देखे हैं तो पहले उस वीडियो को जाके ज़रूर से देख लीजिए। ठीक है, तो ऊर्जा का मतलब कौन सी ऊर्जा? ऊर्जा वह ऊर्जा, जैसे हमने कहा कि यहाँ पर सन है, ये सूर्य है, और सूर्य से ऊर्जा आती है तो नीचे उत्पादक होता है कौन? हरे वनस्पति। हरे वनस्पति उत्पादक होते हैं। यानी कि ये क्या करते हैं, इस सौर ऊर्जा को, इस सौर ऊर्जा को प्रकाश संश्लेषण करके जैव रासायनिक ऊर्जा में कन्वर्ट कर देते हैं। यही ऊर्जा, यही जैव रासायनिक ऊर्जा हरे वनस्पति 90% खुद यूज करके 10% आगे की ओर ट्रांसफर करते हैं। किसके पास? शाकाहारी के पास।
शाकाहारियों के पास। शाकाहारी जितना मिला उसका 90 परसेंट यूज कर लिया, 10 परसेंट आगे भेज दिया किसके पास? मांसाहारी के पास। मेरी बात को समझ रहे होंगे, ये पहले वीडियो में आपको मिल जाएगा। पारिस्थितिक तंत्र की संरचना हमने समझाई है वहाँ पर। तो अब ये क्या हुआ कि ऊर्जा जो है हर जगह पर जो भी ट्रांसफ़र हो रही है, जैसे यहाँ पर अगर 1000 जूल ऊर्जा सूर्य से मिल रही है तो प्रकाश संश्लेषण करके ये 100 जूल बनाएगा जैव रासायनिक ऊर्जा, और इस 100 जूल का 90 जूल वो खुद यूज कर लेगा, 10 जूल दे देगा शाकाहारी को। शाकाहारी 10 में से 9 जूल यूज कर लेगा, 1 जूल दे देगा किसको? मांसाहारी को। तो ऊर्जा क्या हो रही है? लगातार घटती जा रही है, ऊर्जा लगातार घटती जा रही है। तो उसीलिए हमने कहा कि जब हम जैव ऊर्जा का पिरामिड देखते चलते हैं तो ये हमेशा सीधे बनता है, क्योंकि अगर हम नीचे उत्पादक चाहे जैसे मान लें, उत्पादक चाहे घास मान लें चाहे एक पेड़ मान लें, जाहिर सी बात है उसका ऊर्जा बहुत ज़्यादा होगी, सबसे ज़्यादा उसके पास होगी। उत्पादक के बाद क्या होगा? ये प्रथम उपभोक्ता हो जाएगा। प्रथम उपभोक्ता अर्थात शाकाहारी यहाँ पर आ जाएगा। तो शाकाहारी के पास ऊर्जा क्या है? कम हो गई। ऊपर जाएंगे तो मिलेगा द्वितीयक उपभोक्ता। द्वितीयक उपभोक्ता से आशय हमारा क्या हो जाएगा? मांसाहारी से। तो मांसाहारी के पास ऊर्जा क्या हो गई? कम हो गई। तो हमेशा ध्यान रखिएगा, जहाँ ज़्यादा जैव रासायनिक ऊर्जा है उसको हम चौड़े वाले में रखेंगे, लेकिन ध्यान रखिएगा कि हमेशा उत्पादक को हमें कहाँ रखना है? नीचे रखना है। इसीलिए जैव ऊर्जा का पिरामिड कैसा बनेगा? हमेशा सीधा बनेगा। अब दोस्तों ध्यान रखिएगा, एक विद्वान है जिनका आप नाम याद रखिएगा, इस सिद्धांत को देने वाले विद्वान का नाम है चार्ल्स एल्टन। ये नाम कभी-कभी पूछा जाता है, इसको आप याद रखिएगा, चार्ल्स एल्टन नाम है इनका, ठीक है। अब आप देखिए, फिर से एक बार हम रिवाइज करवा दे रहे हैं। पारिस्थितिकी तंत्र में जब पिरामिड का अध्ययन हम करने चलते हैं तो इसमें तीन प्रकार के पिरामिड होते हैं, जैव संख्या का पिरामिड, जैव भार का पिरामिड, जैव ऊर्जा का पिरामिड। जैव संख्या का पिरामिड सीधा भी बनता है और उल्टा भी बनता है। जब हम एक बृहद घास के मैदान को ले लेते हैं, और चूँकि हमने ये भी कहा था कि हमें उत्पादक को हमेशा नीचे रखना है और जिस पिरामिड का अध्ययन कर रहे हैं उसको हमें क्या करना है, ज़्यादा है तो चौड़े में, कम है तो सबसे पतले वाले में रखना है। तो देखिए संख्या का पिरामिड सीधा कब बनेगा? जब हम एक विशाल मैदान को ले लें, घास के मैदान को ले लें, तो घास की संख्या ज़्यादा होगी, शाकाहारी की संख्या उससे कम होगी, मांसाहारियों की संख्या उससे कम होगी, तब पिरामिड कैसा बनेगा? जो संख्या का सीधा। उल्टा कब बनेगा? जब हम एक पेड़ को ले लें तो संख्या सबसे कम है तो पतले वाले में रखना है हमको, तो पलट जाएगा अपने आप। लेकिन आप देखिए संख्या किसकी ज़्यादा है? जूं की ज़्यादा है। एक पेड़ है उस पर कई पक्षी, कई पक्षी पर निर्भर करते हैं कई जूं, तो ये संख्या बढ़ती जा रही है, चौड़े में रखना है और उत्पादक को नीचे रखना है, तो पिरामिड कैसा हो जाएगा, संख्या का उल्टा हो जाएगा। इसी प्रकार से अगर जैवभार के पिरामिड यानी बायो मास जो होता है, जीवाश्म ईंधन की बात करें तो आप उसके पिरामिड को देखिए, सीधा ही बनता है, हमेशा सीधा ही बनता है, लेकिन जब जलीय भाग में हम जाएंगे, जलीय तंत्र में देखेंगे तो उल्टा हो जाएगा। तो सीधा में क्या देखिए, जैसे उत्पादक है हरे वनस्पति, इनका जैव भार सबसे ज़्यादा होता है, इनकी ईंधन की वैल्यू सबसे ज़्यादा होती है, इसीलिए हमें चौड़े में रखना है, और उत्पादक चूँकि यही है तो नीचे भी हो गया, तो सीधा बना। शाकाहारियों का जैव भार उससे कम होता है, मांसाहारियों का जैव भार उससे भी कम होता है, इसीलिए जैव भार का पिरामिड स्थल पर कैसा बनता है तो आप कहेंगे हमेशा सीधा बनेगा। लेकिन जब जलीय भाग में जाएंगे तो उत्पादक को चूंकि हमेशा नीचे रखना है और जैव भार जहाँ ज़्यादा होगा उसको हमें चौड़े में रखना है। यहाँ देखिए बड़ी मछलियाँ जो होती हैं उनका जैव भार सबसे ज़्यादा होता है, इसीलिए नीचे हमने रखा फाइटोप्लैंक्टन यानी उत्पादक हो गया, उसके ऊपर निर्भर करता है जू प्लैंकटन जो प्रवाल कीट होते हैं, और इस प्रवाल कीटों पर निर्भर करती हैं छोटी मछलियाँ, और छोटी मछलियों पर निर्भर करती हैं बड़ी मछलियाँ। तो जब हम जलीय तंत्र में जाते हैं तो जैव भार का पिरामिड हमेशा क्या हो जाएगा, पलट जाएगा। ठीक है, इसी प्रकार से अगर हम देखें ऊर्जा का पिरामिड, तो प्रत्येक स्तर पर ऊर्जा जब आगे बढ़ती है, हमेशा निम्न पोषण स्तर से उच्च पोषण स्तर तक जब जाती है ऊर्जा तो वो घटती जाती है। तो हमने कहा उत्पादक के स्तर पर यानी हरे वनस्पतियों की जगह पर ऊर्जा सबसे ज़्यादा है, तो इसको हमेशा नीचे रखना है और चौड़े में रखना है, क्योंकि उत्पादक है तो नीचे ही रहेगा और इसमें कहाँ रखना है इसको, चौड़े में जहाँ ज़्यादा होगा। ऊपर बढ़ेंगे तो शाकाहारी मिलेगा या प्रथम उपभोक्ता मिलेगा, वहाँ ऊर्जा कम हो गई, पतला हो रहा है। सबसे कम द्वितीय उपभोक्ता पहुँच गया मांसाहारी, तो वहाँ ऊर्जा सबसे कम। तो इस प्रकार से, और इस, इस सिद्धांत को देने वाले जो विद्वान हैं उनका नाम है चार्ल्स एल्टन। तो ये है आपका दोस्तों पारिस्थितिकी तंत्र के जो पिरामिड है, उन पिरामिडों का हमने अध्ययन किया है। उम्मीद करता हूँ कि आपको बेहतर समझ में आया होगा। और ध्यान रखिएगा दोस्तों कि हमने पिछली बार जो वीडियो डाला है उसमें हमने बताया भी था कि <clears throat> उत्तर प्रदेश जो टीईटी परीक्षा होने जा रही है उसके लिए जो क्लासेस होंगी वो पेड क्लासेस होंगी, न्यूनतम शुल्क रख करके उसको हमारी टीम जो है वनडे की टीम सर्वश्रेष्ठ टीम है वो चलाएगी। तो उसमें आप लोग क्या करिए, हमने बताया था कि नंबर नोट कर लीजिए seven eight three nine nine seven six zero nine nine, ये व्हाट्सअप नंबर है। और इस पर एंट्री टेट लिख करके E N T R Y entry T E T लिख करके आप व्हाट्सअप कर दीजिए, आपका मैसेज हमको मिल जाएगा। हमारी टीम जो है वो आपसे संपर्क करेगी, सारा डिटेल आपको बता देगी। ठीक है, दूसरी बात, दूसरी बात आप ये बताइए कि अगर हमसे भूगोल आप लोगों को पूरा भूगोल पढ़ना है, ias के लिए यानी सिविल सेवा के लिए प्री कम मेंस की अगर आपको बैच पूरी करनी है तो आप कमेंट बॉक्स में हमको ज़रूर बताइए कि कितने लोग ऐसे हैं जो हमसे भूगोल पूरा कंप्लीट पढ़ना चाहते हैं, चाहे वो जियोमॉर्फोलॉजी हो, चाहे वो क्लाइमेटोलॉजी हो, चाहे वो वनस्पति विज्ञान हो, चाहे वो मृदा विज्ञान हो, चाहे वो कृषि विज्ञान हो, चाहे समुद्र विज्ञान हो, चाहे इन्वायरमेंट हो यानी Ecology हो, इंडिया का पूरा भूगोल पढ़ना हो, वर्ल्ड की पूरी मैपिंग करना हो, तो ऐसे लोग जो चाहते हैं वो हमें कमेंट बॉक्स में बताएं, ठीक है। और व्हाट्सएप पर भी बता सकते हैं अपनी बात को, तो फिर आगे हम कुछ और प्लान करते हैं, ठीक है। सब लोग हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक आप शेयर करिए, चैनल का लिंक भी आप लोगों को बढ़ाइए। आप अगर हमें प्रमोट करेंगे तभी हम आपके लिए बेहतर कर सकते हैं, इस बात को आप ध्यान से समझिएगा। देख करके निकल गए उससे कुछ नहीं होने वाला है। अगर आप हमको हतोत्साहित करेंगे तो हम क्यों काम करें, हमारे पास काम करने के लिए बहुत सारे बहुत सारे ऑप्शन हैं। टाइम हम लोग के पास नहीं है, लेकिन फिर भी आप लोगों के लिए हम कर रहे हैं, तो आप लोग भी हमें सपोर्ट करिए, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ और नया लेकर के। Thank you.